Hello friends, welcome back to our YouTube channel. और आज मैं आपके साथ कुछ शेयर करने वाली हूँ जिसके ज़रिए आप भी कुछ अर्निंग कर सकते हैं। और क्या है, मैं आज आपको आगे वीडियो में पूरा बताऊंगी और वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आए। आधा अधूरा वीडियो देखने से आपको कोई भी चीज़ अच्छे से समझ में नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताने वाली हूँ FENIWORLD के बारे में। FENIWORLD या क्रिप्टो करेंसी का नाम आपने सुना ही होगा, तो मैं आपको FENIWORLD के बारे में आज बताने जा रही हूँ। अगर आप अप, आप इसमें रजिस्टर करते हैं तो आप फ्री में $ 200 यानी 200 क्रिप्टो करेंसी अर्न कर सकते हैं। एक कॉइन का एक डॉलर है और एक cripto coin का नाम है FENI cripto करेंसी। जैसे ही आप इस पर रजिस्टर करते हैं तो आपको $ 200 यानी कि 200 cripto coin आपको मिल जाते हैं। और अगर आप ये किसी के साथ शेयर करते हैं तो प्रति रेफरल पर, हर रेफरल पर आपको सेम $ 200 और आपको FENI coin जो है वो 200 आपको और मिल जाते हैं। तो इस पर रजिस्टर कैसे करना है आगे मैं आपको पूरा वीडियो में अब बताने जा रही हूँ। और जिसकी विड्रॉल डेट जो है वो मई में अनाउंस होगी। तो इसमें ज्वाइन कैसे करना है वो आगे मैं आपको पूरा वीडियो में बताऊंगी। तो अब स्टार्ट करते हैं कि कैसे यहाँ पर आपको ज्वाइन करना है FENIWORLD में। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक पर आपको क्लिक करना है और वहाँ पर जाते ही आपको रजिस्टर विद अस लिख कर आएगा, जहाँ पर आपको जो भी डिटेल्स वहाँ पर जो भी इंटरफेस है और जो भी वहाँ पर डिटेल्स फिल करने का ऑप्शन आ रहा है उनको फिल कर दीजिए। जैसे फर्स्ट आ रहा है आ, फुल नेम लिखना है, उसके बाद ईमेल आईडी है और जो पासवर्ड है वो भी आपको अच्छा सा बनाना है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है। यहाँ पर मैं अपनी ईमेल आईडी टाइप कर रही हूँ। उसके बाद में आपको अपना यूज़र नेम लिखना है, फुल यूज़र नेम जो भी आप लिखो अपना नाम। उसके बाद आपको पासवर्ड बनाना है और पासवर्ड आपका बहुत ही स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो मेरा पासवर्ड आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। उसके बाद यहाँ पर रजिस्टर लिखा हुआ आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा और यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक ईमेल की तरफ ईमेल पर कोड आएगा और वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। और जैसे आप एंटर करते हैं तो आप वहाँ पर रजिस्टर हो जाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए हम इसके अबाउट में जा सकते हैं। जो आपको ऊपर थ्री लाइंस दिख रही हैं इन पर क्लिक करके आप अबाउट जा अबाउट में जाकर पूरा FENIWORLD के बारे में पढ़ सकते हैं और उसके बाद ही आप इसे ज्वाइन करें, पूरा पढ़कर उसे समझ लें। और अगर आप इंग्लिश में नहीं तो आप हिंदी ट्रांसलेट करके भी पढ़कर उसे समझ सकते हैं।
क्योंकि मैं कोई financial advisor नहीं हूँ, इसलिए आप इसे पहले समझ लें, उसके बाद ही आप इसे ज्वाइन करें। तो फ्रेंड्स, मैंने तो इसे ज्वाइन कर लिया है। I hope आप लोग भी समझ चुके होंगे इसे, तो प्लीज़ आप लोग भी ज्वाइन करें। और लिंक जो है इसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो को एंड करते हैं। Thanks for watching and subscribe to my YouTube channel.